Hello everyone, हम उमीद करते हैं कि आपकी प्रिपेरेशन बहुत अच्छी चल रही होगी चलिए देखते हैं आज किदर हिंदू की खास खबर क्या है Front page पर देखते हैं Refail cost is 2.86% lower but the sort benefited without bank guarantee says Comptroller and Auditor General भारत के Comptroller और Auditor General की report में ये सामने आया है कि 2016 में साइन किये गड़े कोंट्रैक में Inter-Governmental Agreement IGA के जरिये फ्रांस से 36 रफेर फाइटर जेट्स खरीदे जाने थे जिसकी लागत 2007 में UPA सरकार के वक्त के Audits Aligned Price से 2.86% कम है जब 126 Medium Multi-Role Combat Aircraft खरीदे जाने थे Comptroller और Auditor General ने ये भी देखा है कि ये कीमत और भी कम हो सकती थी अगर बैंक गैरंटी की छूट जो डिसॉल्ट एडियेशन को दी गई है वो भारत को दी जाती चलिए देखते है रफेर डिल पे CAC की report पर कुछ की highlights Transfer of Technology, TOT Cost Comptroller और Auditor General ने अपनी report में उन 108 विमानों के विनिर्मान की लागत पर विचान नहीं किया जो कि 2007 की 18 fly away प्लस 108 TOT एतरा बील का हिस्सा थी सिर्फ 18 fly away विमान को ही comparison के लिए Comptroller Auditor General में अपनी report में लिया है Comptroller Auditor General ने ये भी observe किया है कि 2016 के contract में वितरन कार्यक्रम में एक महीने का सुधार है पहले वो 72 महीने था जो अब 71 महीने हो गया है फिर है absence of bank guarantee Auditor ने ये कहा है कि इस deal में bank guarantee का समाविश ना करके dissolved को फायदा पचाया गया है जब कि वो फायदा हमारी सरकार को पहुच सकता था जो पैसे इस bank guarantee के समाविश ना होने से पचा है वो सरकार को पहुच सकता था जो कि सीधा dissolved को पहुचा है Next is government claims सरकार के दावों में से एक दावा ये था कि 2016 की deal में पहले के मुकाबले विमान नौ प्रतिशत सस्ते हैं लेकिन इस audit ने ये निशकर्ष निकाला है कि 2007 और 2016 की deal में इस मामले में कोई अंतर नहीं है साथ ही साथ क्याग में ये भी कहा है कि मंत्रालाई से एसा कोई प्रिस्ता अवगे तक नहीं मिला है जिससे कि IAF की परिचालन तयारी में इस व्यापक अंतर को भरा जा सके जो कि विमान की संख्या में कमी के कारण कोई है पहले 126 विमान खरीदे जाने थे उसकी जवाब अब 36 विमान खरीदे जा रहे है हमारे रोज के करंट अफेर के वीडियोज हिंदी में देखने के लिए हमारे यूट्यूब चानल एएशा यंग आईस को सब्सक्राइब करें बेल का बटिन दबाना ना भूले अगली खबर है सिटिजनशिप टिपल कुलाग बिल्स लाप्स सिटिजनशिप अमेंडमेंट बिल 2019 जिसकी वज़े से उत्तरपूरवी राजियों में काफी समय से विरोध प्रदर्शिन किया जागा था बुदवार को लाप्स हो चुका है तिकि सरकार उसे राजय सभा में पास नहीं करवा पए सिटिजनशिप बिल के साथ साथ प्रिपल तलाग बिल जिसमें मुस्लिम शादी में इंस्टेंड दिवोर्स को अपराधिक करा दिया गया था वो भी लैप्स हो चुका है आगामी लोगसभा चुनाओ को देखते हुए राजस्थान के मुख्य मंत्री अशूप गहलोत ने बुदवार को स्केट एसेंबली में 86,906 करोड रुपे का वोटन अकांप प्रिजेंट किया है और साथी साथ 2019-20 के बजट एस्टिमीट भी पेश किये गए है जिसमें टोटल एक्सपेंडिजर कुल खर्च है दो लाग 31,654 करोड रुपे है और राजस्था प्राप्ती है एक लाग 34,449 करोड रुपे बढ़ते अगली खबर की तरफ फांडेशन स्टोन लेट फॉर सुबर्ण रेखा पोर्ट इन उडिशा उडिशा के मुख्य मंदिर नवीन पतनायक ने उडिशा की बालासोर जिलेन में सुबर्ण रेखा पोर्ट की नीव रखी ये प्रस्तावित पोर्ट टाटा स्टील और क्रेटिव पोर्ट देवलोप्मेंट प्राइविट लिमिटेड द्वारा स्युक्त रूप से विकसित किया जाएगा जिसमें Tata Steel का stake होगा 51% और Creative Port Development Private Limited का share होगा 49% Next is Kerala takes the lead in the fight against trans fat Kerala के Health Department, Swasso Department ने एक action plan बनाया है जिसके जरिये व्यवसाइक रूप से उपलब्द खाद्य पधार्थ में पाए जाने वाले trans fatty acids के हानिक कारत प्रभावों के लिए जागरुपता फैलाई जा सके और साथी साथ स्थानिय खाद्य उद्ध्यों को बढ़ावा दिया जा सके कुछ activities जो स्वाथ स्वाथ से डिपार्टमेंट वारा की जानी है वो यह है कि इन पी एच वियों के निर्मान करता और आपूर्ती करता हों manufacturers और suppliers को पहचानना जो की bakeries और restaurants में इसकी supply करते हैं samples collect किये जाए और फिर इन अनेकों ब्रांट्स के test samples और पी एच वियों के retail sale को monitor किया जाए और TFA के उपर scientific sessions लेना और TFA-free विकल्पों पे training देना अगली खबर है 99.82% projects in forest got not भारत के सर्वोच National Board for Wildlife NBWL जो की one bhoomi के protected areas को और द्योकिक इस्तमाल के लिए देने की मंजूरी देती है उसने ऐसे 687 projects में से 682 projects को clearance दिया है NDA के 2014 से 2019 के रूल के दौरान 682 ऐसे projects recommend हुए जिसमें से सिर्फ 5 projects को reject किया गया था और अगर हम UPA के रूल को देखेंगे जो की 2009 से 2013 कर था तो ऐसे 260 projects recommend किये गये थे जिसमें से तक्रीबन 68 projects को reject कर दिया गया था National Board for Wildlife ने August 2014 में UPA के वक्त से pending 133 ऐसे प्रस्तावों को clear किया था Next is Rajya Sabha Cleo's law removing leprosy as grant for divorce बुद्वार को संसद ने एक ऐसा bill pass किया है जिसने 5 personal laws के अंतरगत तलाग के लिए कुष्ठ रोग को आधार बनाने का प्रावधान हटा दिया है इसमें Hindu Marriage Act भी शामिल है Personal Laws Amendment Bill 2018 के जरिये इस प्रावधान को जिन Personal Laws से हटाया गया है वो है Hindu Marriage Act Dissolution of Muslim Marriage Act Divorce Act for Christians Special Marriage Act and the Hindu Adoptions and Maintenance Act Only 84% rural households have electricity in 4 states भारत के 4 राज्ये उत्तरप्रदेश, बिहार, उडिशा और राजस्थान में 10,000 घरों के सर्वेक्षन पर ये पाया गया है कि इन राज्यों में सिर्फ 84 प्रतीशत ग्रामीन घरों में विद्यूत कनेक्शन है अगर इन राज्यों की Availability Rate और Access Rate देखा जाएं तो उत्रप्रदेश में Availability Rate है 82 प्रतीशत वहीं Access Rate है 58 प्रतीशत बिहार में Availability Rate है 97 प्रतीशत वहीं Access Rate है 91 प्रतीशत उडिशा में Availability Rate है 91 प्रतीशत और Access Rate है 90 प्रतीशत राजस्थान में Availability Rate है 91 प्रतीशत और Access Rate है 92 प्रतीशत अब आते हैं आज की आखरी कबर पे A Warriors Memorial Comes to Light पूने से 35 किलोमेटर पर सिनागर फोर्ट पे Restoration Workers को तानाजी मलुसरे का मूल समारक मिला है तानाजी मलुसरे एक बहुती बहादूर मराथा योद्धा थे और ये कहा जाता है कि शिवाजी ने उनहीं के नाम पे सिनागर फोर्ट का नाम रखा था सिनागर युद्ध के दौरान 1670 में घायल होने की वजह से उनकी मृत्ति हो गई थी ये पत्थर की सरचना सिमेंट, कॉनक्रीट और तेल की परतों के अंदर पाया गया जो की माना जाता है साड़े तीन सो साल पुराना है इसी के साथ हमारा आज का दर हंदू की मुख्य कबरों का विशलेशन यहीं खत्म होता है